तू। फलक तू गरज तू बरस तू, धूप में छाँव की एहसास तू।
तो बहुत बहुत नमस्कार आप सब बच्चों को। और यार जैसे कि आप सब लोग जानते हो कि अगर कोई बच्चा किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा है और उस गवर्नमेंट एग्जाम में अगर मैथमेटिक्स आती है तो आप में से ऐसा कोई नहीं होगा जो अभिनंदन सर को ना जानता हो। अभिनंदन सर मैथमेटिक्स के जादूगर है, राइट। वो बच्चों को मैथमेटिक्स ऐसी पढ़ाते हैं कि उनको मजा आ जाता है। तो अभी आपने एक छोटी सी क्लिप देखी होगी, उस छोटी सी क्लिप के अंदर बताया गया कि आपके लिए अभिनंदन सर कुछ नया, कुछ स्पेशल, कुछ खास लेके आ रहे हैं। So this is my request to everybody कि सब लोग जुड़े सर के साथ, सर के सेशन में। हम बात करेंगे उसके बारे में भी, लेकिन आइए सबसे पहले क्लास को स्टार्ट करते हैं, राइट। तो यस, क्लास को स्टार्ट किया जाएगा और बिना किसी टाइम को वेस्ट करे पहले जरा दो चार बातचीत तो हो जाए। गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी, राइट। एक बार जरा मुझे बता दो कि आप लोगों की पढ़ाई कैसे चल रही है। एक बार आप मुझे बता दो कि आप सब लोगों की पढ़ाई कैसे चल रही है। पढ़ने में मजा आ रहा है? ऐसा लग रहा है कि एग्जाम निकाल लोगे? खुद पे कॉन्फिडेंस है? खुद पे है कॉन्फिडेंस कि यस सर इस बार तो हम एग्जाम निकाल लेंगे, राइट। चलिए तो इसी के साथ साथ स्टार्ट करेंगे। रहेगा हमारी क्लास का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन बहुत आसान है कि बैटल ऑफ प्लासी की लड़ाई किसके बीच में लड़ी गई थी। कल हमने फंडामेंटल राइट्स की थ्योरी पढ़ी थी, हम बीच बीच में थ्योरी वाले चैप्टर लेके आते रहेंगे। And yes the correct answer is, अरे तो आप बताओगे ना करेक्ट आंसर क्या, मैं थोड़े बताऊंगा। चलो, बैटल ऑफ प्लासी सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी लड़ी गई थी, ठीक है, जिसमें एक तरफ थे ब्रिटिशर्स और ब्रिटिशर्स को रिप्रेजेंट कर रहा था रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव वही जो बंगाल का पहला गवर्नर था, राइट। लेकिन बंगाल की तरफ से कौन था? तो राइट आंसर इज, कहां लिखा है सिराजुद्दौला, ये रहा। Right answer is Sirajuddaula and British army is the correct answer. Sirajuddaula Bengal की तरफ से, ब्रिटिश आर्मी की तरफ से रॉबर्ट क्लाइव। तो सारी बातें आपको पता होनी चाहिए, है ना भैया। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट, फटाफट फटाफट। Who among the following was the first Portuguese viceroy of India? Bharat में सबसे पहले कौन आया, भारत को छोड़कर सबसे एंड में कौन गया? यानी कि भारत से सबसे ज्यादा प्यार किसको था? इन पुर्तगालियों का ही था। सबसे पहले भी यही आए और सबसे एंड में भी यही गए, याद है ना, गोवा को छोड़कर गए थे, राइट। तो आपने मुझे बताना है कि इनमें से इनका पहला, इनमें से इनका पहला वाइसरॉय कौन था? अल्बुक्रेक, अल्मेडा, अल्बेरगारिया या मेनीस? बताइए भाई क्या आंसर होगा।
So yes yes yes, very good, the correct answer is, देखो आंसर करेक्ट जो मर्जी हो, लेकिन आपका कुछ बताना चाहता हूं पहले। ये हमारे सामने कुछ नाम है इनके, राइट। तो पहला जो इनका वॉइसरॉय है वो है अल्मेडा। जो पहला वॉइसरॉय बच्चे वो है अल्मेडा। अल्मेडा ने ही सबसे famous policy of blue water, policy of blue water ये अपने साथ लेकर आया था। और पॉलिसी ऑफ ब्लू वाटर से कौन संबंधित है, यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आता है, राइट। फिर आए सेकंड, सेकंड कौन से हमारे? सेकंड हमारे अल्बुकर्क, सेकंड है हमारे अल्बुकर्क, अल्बुकर्क सेकंड है हमारे। इन्होंने 1510 में बीजापुर के, बीजापुर से गोवा को छीना था। ये सेकंड है, इन्होंने ही बीजापुर से गोवा को छीना था और इन्होंने ही सती पर बैन का लगाने का ट्राई भी किया था। इन्होंने ही सती पर बैन लगाने का ट्राई भी किया था, राइट। तीसरे हैं हमारे ये चूहा, अरे चूहा नहीं चूना, नीनो दा चूना, नीनो दा चूना, नीनो दा कूना, जो आपका मन करे बोल लो, आपकी मर्जी है, ठीक है। नीनो दा कूना ने गोवा को अपनी राजधानी स्टैब्लिश किया था। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि गोवा को कैप्चर किसने किया, अल्बुकर्क ने किया। गोवा को कैपिटल किसने बनाया, कूना, चूना, चूहा, जो मर्जी याद कर लो वही सही है, ठीक है ना भाई। इसके बाद लास्ट एल्फेंजो डिसूजा, लास्ट क्या है, एल्फेंजो डिसूजा, ये चौथे हैं, ठीक है भैया। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। तो हमारे पिछले क्वेश्चन का आंसर क्या है तो बताइए। Right answer is Almeida, option number C is correct. अगला क्वेश्चन आइए भाई। गंगा के जो प्लेन्स है, गंगा के जो प्लेन्स हैं वो किसका एग्जाम्पल है? गंगा के प्लेन्स किसका एग्जाम्पल है? स्ट्रक्चर्ड ग्राउंड है, डिपॉजिटेड ग्राउंड है, ग्लेशियल ग्राउंड्स है या इरोडेड ग्राउंड्स है? यानी कि संरचनात्मक मैदान, निष्पेषित मैदान, हिमानिधित मैदान या अपर्दित मैदान। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत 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 सिंपल क्वेश्चन है और एग्जाम में आता भी है कई बार। देखो कि आ, मुद्दा यह है कि बने कैसे हैं ये प्लेन्स, ये जो प्लेन्स हैं ये बनते कैसे हैं, मुद्दा ये है। देखो मुद्दा क्या होता है कि जब पहाड़ों को काट कर, पहाड़ों को चीर कर नदी पहाड़ों से प्लेन्स के एरिया में आती है, जब गंगा पहाड़ों को चीर कर, हिमालय को चीर कर जब प्लेन्स में उतरती है तो अपने साथ बहुत सारा मिट्टी, कंकड़, कहते हैं ना कि आ, सिल्ट, ये सब लेके आती है। और जब कई वर्षों के बाद, कई कहते हैं ना कई हजार सालों वर्षों के बाद जब वो कंकड़, मिट्टी, पत्थर एक जगह पर इकट्ठे होते हैं तो वो एक प्लेन्स वाला एरिया बनाते हैं। तो डेफिनेटली एक डिपॉजिटेड ग्राउंड है। तो correct answer is, correct answer is B, correct answer is B, right. ध्यान रखेंगे बात को। चलिए B is the correct answer, very good. आइए मेरे भाई नेक्स्ट, ये डी नहीं होगा भैया, ये आपका बी होगा।
कालिंजर फोर्ट, कालिंजर फोर्ट ऐसा है जिस पर सबने शासन किया है, चाहे गुप्ता डायनेस्टी हो, चाहे मुगल हो, चाहे आपके आप और भी किसी को ले लो, सबका आपका नाम दिल्ली सल्तनत का बोल लो, कहीं ना कहीं इस वाले फोर्ट पर सबने शासन किया है, सबने, एवरीबडी। बैटल भी हुई है इसको लेके, काफी चीजें, लेकिन मुद्दा यह है कि है कहां पे, मुद्दा यह है कि ये है कहां पर। सर प्लेलिस्ट नहीं बनी बच्चे, प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट बच्चे ऑलरेडी बनी हुई है, आप जाके प्लेलिस्ट चेक करो। आप अच्छा एक काम करो, चलो छोड़ो, सारा मुद्दा आपका मैं खत्म कर देता हूं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है GS by Sahil Madaan, GS by Sahil Madaan, ये एक टेलीग्राम चैनल है, इस पे अराउंड बारह हजार बच्चे हैं, राइट। तो जिसमें इतने बच्चे हो केवल वही ज्वाइन करना, कुछ लोगों ने इसका फेक बनाया हुआ है। मैं यहां पर आपको प्लेलिस्ट, मैं यहां पर आपको प्लेलिस्ट शेयर कर दूंगा, ठीक है, मैं यहां पे आपको प्लेलिस्ट शेयर कर दूंगा। And yes, the correct answer is Uttar Pradesh is the correct answer. Correct answer is Uttar Pradesh is the correct answer. अगला क्वेश्चन चलिए, by which of the following event Curzon is not, Curzon is related? Very good question. इनमें से कौन से इवेंट से कर्जन रिलेट करता है? इनमें से कौन से इवेंट से कर्जन रिलेट करता है? अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिटेल के अंदर बात करेंगे इसके बारे में। कर्जन की अगर बात करी जाए तो कर्जन ने उन्नीस सौ पांच में, कर्जन ने उन्नीस सौ पांच में बंगाल का विभाजन, बंगाल का विभाजन अनाउंस किया था। तो मुझे आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। And yes, the correct answer is, correct answer is A. लेकिन जब उन्नीस सौ पांच में बंगाल का विभाजन अनाउंस किया गया, बंगाल का विभाजन अनाउंस किया गया, तो क्या उसको लेकर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई होगी? बिल्कुल आई सर। उन्नीस सौ पांच में इसको लेकर स्वदेशी मूवमेंट या स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट किया गया। ये स्वदेशी मूवमेंट उन्नीस सौ पांच से लेकर उन्नीस सौ ग्यारह तक चला। तो उन्नीस सौ पांच में स्वदेशी मूवमेंट, उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग, उन्नीस सौ सात में सूरत स्प्लिट, उन्नीस सौ नौ में मोरले मिंटो रिफॉर्म्स और उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली दरबार, उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली दरबार। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, राइट। तो ये सारे ईयर्स आपको डेफिनेटली याद होने चाहिए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप के एग्जाम में अगर ऐसे क्वेश्चन आए तो आप सारे क्वेश्चन करेक्ट करके आए, राइट। तो या तो इसको लिख लो या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बट I really believe कि आपको ये सारी बातें याद भी होनी चाहिए, है ना भैया। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, अगला।
In which of the following year did India come under the direct rule of British crown? अच्छा, अगर मैं आप लोगों को यह बोलूं कि भारत के ऊपर अंग्रेजों ने जो एक्चुअली, अ, शासन किया है वो अराउंड 90 इयर्स के आसपास किया है, तो क्या आप मुझे, अ, मतलब कुछ ऐसे टमाटर या पत्थर फेंक के मारोगे? है ना, नहीं मारोगे, क्योंकि आप लोग पढ़े लिखे हो। आपको पता है ना कि इंडिया पर शासन करना स्टार्ट किसने किया था? एक कंपनी ने, ईस्ट इंडिया कंपनी ने। अब ईस्ट इंडिया कंपनी को किसी का भी साथ था, लेकिन थी तो वो एक छोटी सी कंपनी ही ना। कुछ चुनिंदा अंग्रेजों ने आके भारत पर शासन कर लिया, राइट। लेकिन 1857 का विद्रोह, 1857 का विद्रोह, जैसे ही यह विद्रोह हुआ, अंग्रेजी सरकार पर या बर्तानिया सरकार ने एक बात समझ ली कि अगर हमने अब जाकर डायरेक्ट रूल करने की बात नहीं करी, अगर हमने अब जाकर डायरेक्ट रूल करने की बात नहीं करी तो भैया इस समय क्या हो जाएगा, भारत इन ईस्ट इंडिया कंपनी को मारकर भगा देगी, राइट। तो 1858 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आया, जिसके अंतर्गत भारत में डायरेक्टली ब्रिटिश पार्लियामेंट का रूल स्टार्ट हुआ, यानी कि भारत के सारे डिसीजंस ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा लिए जाने स्टार्ट हुए। तो correct answer is, correct answer is D. चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी इससे रिलेटेड है कि governor general of India was given the title of viceroy. Governor general of India का टाइटल चेंज करके वाइसरॉय का टाइटल पहली बार कब बनाया गया, राइट। देखो एक क्वेश्चन आता है गवर्नर ऑफ बंगाल के बारे में, एक क्वेश्चन आता है गवर्नर ऑफ बंगाल के बारे में, एक क्वेश्चन आता है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के बारे में, एक आता है गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में, ठीक है, एक आता है वाइसरॉय के बारे में कि वाइसरॉय ऑफ इंडिया। इन सब के बारे में आपसे पूछेंगे इनके फर्स्ट के बारे में कि फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल कौन था। Right answer is Robert Clive, first governor of Bengal. First governor general of Bengal Warren Hastings, Warren Hastings, right. First governor general of India, again very important, William Bentinck, William Bentinck, right. First viceroy of India Canning, first viceroy of India Canning, right. तो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की पोस्ट को चेंज करके वाइसरॉय ऑफ इंडिया की पोस्ट में चेंज किया गया अठारह में जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आया तो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की पोस्ट को चेंज करके वाइसरॉय ऑफ इंडिया में किया गया। तो अगर आपसे कोई पूछे कि भारत का पहला वाइसरॉय ऑफ इंडिया कौन था, तो राइट आंसर इज कैनिंग। अगर कोई पूछे कि भारत का आखिरी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन था आजादी से पहले, तो right answer is William Bentinck. Right answer is William Bentinck. Right, बात समझ आ गई? चलिए ध्यान रखना, आपकी सारी बातें इंपॉर्टेंट है ये वाली। चलिए अगला question, next. Who among the following conceived the Kakori train robbery in 1925? 1925 में लखनऊ से कुछ 16 किलोमीटर पहले ये रॉबरी होती है। लखनऊ से कुछ 16 किलोमीटर पहले ये रॉबरी होती है, काकोरी रॉबरी, ठीक है। और इसमें हम लोग हमारे ही लूटे हुए पैसे को लूटने की कोशिश करते हैं कि जो अंग्रेजों ने हमसे लूटा है हम उनसे वापस लूट लेंगे और अपनी दिन की दिनचर्या चलाएंगे, ठीक है ना। क्योंकि इससे पहले बड़े बड़े जमींदारों से, बड़े बड़े बिजनेस वाले लोगों से पैसे लूटे जाते थे, लेकिन फिर सोचा लोगों ने कि यार हम तो अपने लोगों को ही लूट रहे हैं, हमें तो अंग्रेजों को लूटना चाहिए, तो फिर अंग्रेजों को लूटा। तो right answer is, right answer is Ram Prasad Bismil और Ashfaqulla Khan is the correct answer. Ram Prasad Bismil और Ashfaqulla Khan is the correct answer. Right answer is, right answer is B. थोड़ा देर पढ़ेंगे इसके बारे में बिना कुछ स्ट्रेस लिए, डाउट लिए, कि काकोरी में जो चोरी हुई थी वो 9 अगस्त 1925 को हुई थी। कब हुई थी? 9 अगस्त 1925 को हुई थी, राइट। जहां पर बिस्मिल को, लाहिरी जी को, अशफाकुल्ला खान को और रोशन सिंह को फांसी की सजा सुनाई गई। उसके बाद काला पानी की सजा जो अंडमान निकोबार में होती थी, सचिंद्र सन्याल को और सचिंद्र बख्शी को, राइट, दोनों का नाम सचिंद्र है, ठीक है भैया। आठ हजार रुपए की यह चोरी थी, ठीक है। इसके बाद रॉबरी में कौन कौन शामिल था? राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, राजेंद्र लाहिरी, चंद्रशेखर आजाद, सचिंद्र बख्शी, केशव चक्रवर्ती, मनमथनाथ गुप्ता, मुरारी शर्मा, मुकुंदलाल और बनवारी लाल, राइट। तो अगर आप चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अगर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो ये काफी एक ऐसी घटना है जो हमें कई बार स्कूल में, कॉलेजेस में कहीं कहीं पढ़ने को मिलती है, राइट। चलिए अगला question, next. Hindustan Socialist Republican Association, Hindustan Socialist Republican Association, जब काकोरी घटना हुई तब यह संस्था एग्जिस्ट नहीं करती थी, और ऐसा कह सकते हैं करती भी थी, लेकिन नाम अलग था। उस वक्त नाम था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन।
अब इस संस्था के सारे बड़े बड़े लीडर्स को काकोरी ट्रेन में या तो कोई जेल में चला गया या किसी को फांसी की सजा मिल गई। तो ये एचआरए ऑलमोस्ट खत्म हो गई थी। लेकिन फिर भगत सिंह ने जिम्मा उठाया कि हम एचआरए को दोबारा जिंदा करेंगे और उसका नया नाम रखा गया HSRA, Hindustan Socialist Republican Association. Hindustan Socialist Republican Association. Meeting करी गई दिल्ली के तालकटोरिया, दिल्ली के स्टेट फिरोजा कोटला स्टेडियम में, जिसका नाम चेंज करके अभी, चलो आप मुझे बताओ कि फिरोजा कोटला का अभी प्रेजेंटली जो नाम चेंज किया है, फिरोजा कोटला का अभी प्रेजेंटली नाम क्या है? Right answer is 1928 is the correct answer. Feroz Shah Kotla के अंदर मीटिंग हुई थी। आपने मेरे को बताना है कि इसमें, आपने मेरे को बताना है कि इस समय जो फिरोजा कोटला का मैदान है उसका नाम क्या है, बताइए जल्दी से। और जो बच्चे क्लास में आ गए, बच्चे एक बार क्लास को लाइक और क्लास को शेयर भी कर देंगे, ठीक है। बताइए क्या आंसर होगा? Arun Jaitley cricket stadium, Arun Jaitley cricket stadium, Arun Jaitley उनका नाम रखा गया था, राइट। चलिए next, the Khilafat movement of 1920 was organised at the protest against injustice done. 1920 में जो खिलाफत मूवमेंट भारत में स्टार्ट करी गई भारत के मुसलमान लोगों के द्वारा, जहां पर महात्मा गांधी ने भी उनका साथ दिया और मूवमेंट का पूरा नाम रखा गया Khilafat and non cooperation movement. इस समय जिन्ना भारत में नहीं थे, क्योंकि जिन्ना इस पूरे ही आइडिया के बिल्कुल अगेंस्ट थे कि हिंदू मुसलमान में एक वो साठ गांठ दोबारा होनी ही नहीं चाहिए, है ना, लेकिन होनी चाहिए थी डेफिनेटली। तो 1920 में खिलाफत मूवमेंट क्यों करी गई? क्योंकि टर्की में, क्योंकि टर्की में जो खलीफा, कैलिफ या मुसलमानों के स्पिरिचुअल लीडर थे, उनके साथ बहुत बुरा बर्ताव किया जा रहा था अंग्रेजों के द्वारा वर्ल्ड वॉर वन के बाद। तो right answer is, right answer is Turkey is the correct answer. Right answer is Turkey is the correct answer, right. चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट। अगर भारत के अंदर सर्दियां हैं तो इनमें से कौन सी कंट्री में आपको गर्मियां देखने को मिलेंगी? अगर भारत में सर्दियां हैं तो इनमें से कौन सी, इनमें से कौन सी कंट्री में आपको गर्मियां देखने को मिलेंगी? राइट, देखो ये दुनिया का एक गोल है, ये वर्ल्ड है, ये आपका जीरो डिग्री पर इक्वेटर है, ठीक है। यहां पर कहीं आपका इंडिया है, यहां पर कहीं आपका इंडिया है, राइट, और यहां पर कहीं आपका ऑस्ट्रेलिया है, यहां पर कहीं आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। जब भारत के अंदर विंटर्स होंगी, जब भारत के अंदर विंटर्स होंगी तो सूरज यहां पर होगा, तो सूरज यहां, सन यहां पर होगा, तो ऑस्ट्रेलिया में आपको गर्मियां देखने को मिलेंगी। तो right answer is Australia is the correct answer, क्योंकि एक तो हमारी अर्थ रोटेट करती है अपने एक्सिस पर एक दिन में एक बार पूरा, राइट, तो उससे सर्दियां और गर्मियां होती हैं। एक हमारी अर्थ अपने ही एक्सिस पर टिल्ट है, एक हमारी अर्थ अपने ही एक्सिस पर ऐसे करके टिल्ट है, राइट। तो उस टिल्ट होने की वजह से हमें अलग अलग सीजन्स देखने को मिलते हैं अलग अलग कंट्रीज में। तो जब नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में विंटर्स होती हैं तो साउदर्न हेमिस्फेयर में यूजुअली समर्स होती हैं, और इसका बिल्कुल उल्टा, और इसका बिल्कुल उल्टा, राइट। अब आपने मुझे यह बताना है कि जो अर्थ टिल्ट है, अर्थ कितने एंगल से अपने ही एक्सिस पर ऐसे टिल्ट है, बताइए कि वो एंगल क्या है, बताइए कि वो एंगल क्या है। वैसे तो इस ऑस्ट्रेलिया का नाम लेते ही दिल में दुख भर जाता है, है ना, क्योंकि इंडिया अभी वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया से ही हारी है, है कि नहीं? बताइए कि कितने एंगल से ये टिल्ट है, आप मुझे इसका आंसर देंगे फिर हम आगे बढ़ेंगे। कितने एंगल से टिल्ट है, वेरी गुड, बताइए। नेक्स्ट, अच्छा आंसर नहीं दे पाओगे, पहले नेक्स्ट चाहिए आपको, है। राइट आंसर इज 23.5 डिग्री के एंगल से इंडिया, भारत नहीं पूरी दुनिया टिल्ट है, टिल्ट, राइट। तो इसी वजह से हमें अलग अलग सीजन्स देखने को मिलते हैं। अगर ये टिल्ट ना हो ना, अगर अर्थ ऐसे टिल्ट ना हो अपने एक्सिस पर, तो हमें अलग अलग सीजन्स देखने को मिलेंगे ही नहीं, कि जहां पर सर्दी गर्मी होती है वो सीजन ऑलमोस्ट परमानेंट वैसा ही रहेगा, ठीक है। चलिए आइए अगला, Who started the magazine Kesari? Kesari magazine किसके द्वारा स्टार्ट करी गई थी? केसरी मैगजीन और मराठा मैगजीन किसके द्वारा स्टार्ट करी गई थी? बहुत सिंपल क्वेश्चन है। केसरी मैगजीन मराठी में है और मराठा मैगजीन इंग्लिश में है। मराठा मैगजीन इंग्लिश में। आपने बताना है कि ये दोनों की दोनों मैगजीन किसके द्वारा स्टार्ट करी गई थी? Right answer is Bal Gangadhar Tilak is the correct answer. Bal Gangadhar Tilak is the correct answer, right. चलिए वेरी गुड, आइए मेरे भाई अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट। इनमें से कौन सा आइलैंड वेस्टर्न कोस्ट पर आपको देखने को मिलता है? इनमें से कौन सा आइलैंड वेस्टर्न कोस्ट पर आपको देखने को मिलता है कि सर ये आइलैंड वेस्टर्न कोस्ट पर होगा। सर वेस्टर्न कोस्ट का मतलब क्या है? देखो अगर मैं भारत का ऐसा नक्शा बनाऊं साउथ इंडिया का, राइट, तो यहां पर आपका है बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी, और यहां पर आपका है अरब सागर, और यहां पर आपका है अरब सागर, राइट। ये वाला जो आपका एरिया है इधर वाला, दिस इज वेस्टर्न कोस्ट, ये आपका पश्चिमी घाट है, ये आपका पश्चिमी घाट है, ये आपका वेस्टर्न कोस्ट है, ठीक है। ये वाला जो आपका है यहां पर इस वाला एरिया, ये आपका पूर्वी घाट है, यानी कि ईस्टर्न घाट है आपका ये, राइट। तो यहां पर आपका कहीं महाराष्ट्र में आपको एलिफेंटा आइलैंड, महाराष्ट्र में कहीं आपको ये एलिफेंटा आइलैंड देखने को मिलता है। तो correct answer is Elephanta is the correct answer. Mumbai में अगर कभी कोई जाए तो फेरी के द्वारा, बोट के द्वारा आप इस आइलैंड पर जा सकते हैं और मस्त अपना लाइफ सेट कर सकते हैं। कोई बच्चा कह रहा है श्री कोटा, अबे श्री हरिकोटा तो कम से कम आंसर मत दो। श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में है, श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश यहां पर तो ईस्टर्न कोस्ट होगा ना। श्री हरिकोटा और पम्मन तो बहुत फेमस है, श्री हरिकोटा और पम्मन तो बहुत फेमस है। आप कैसे आंसर दे रहे हो ये, राइट। चलिए नेक्स्ट, अगला question, who founded the Bal Charkha Sangh where children were taught to spin and weave. दो चीजें हैं, एक थी वानर सेना, एक थी वानर सेना और एक था बाल चक्र संघ, एक था बाल चक्र संघ। ये किसके द्वारा, ये किसके द्वारा स्टैब्लिश किया गया, किसके द्वारा फाउंड किया गया? तो right answer is, right answer is Indira Gandhi is the correct answer. Right answer is Indira Gandhi is the correct answer. ठीक है भैया, थोड़ा पढ़ेंगे जरा इसके बारे में कि इंदिरा गांधी ने बाल चक्र संघ को 1930 में फाउंड किया था, जब बहुत छोटी थी वो भी। इससे पहले इन्होंने वानर सेना को भी फाउंड किया था और वानर सेना ने कांग्रेस पार्टी का नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के समय बहुत ज्यादा साथ दिया। जैसे क्या होता है बताओ, जैसे जो बच्चे होते हैं, जैसे आपके घर में कोई फंक्शन होता है तो जो बच्चों को काम क्या दिया जाता है, बच्चों को बहुत छोटे छोटे काम दिए जाएंगे कि किसी को पानी पिलाना है, किसी को ये बताना है कि भैया बाथरूम वहां पर है, है ना, छोटे छोटे काम, छोटे छोटे काम। तो वही छोटे छोटे काम आपका कभी ध्यान से देखो तो वो काम आपके बाकी कामों को बहुत आसान कर देते हैं कि ये थैली जाके वहां दे आ, यहां से दूध ले आ, यहां पे ये कर दे, यहां पर इसको पानी दे दे, इससे पूछा ये हो गया क्या नहीं हो गया। तो ये जो बच्चों वाले काम है ना ये, इसीलिए वानर सेना बनाई गई थी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के समय, राइट। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, नेशनल एंथम, भारत का नेशनल एंथम कौन सा है भैया? जनगण मन। भारत का नेशनल सॉन्ग कौन सा है? वंदे मातरम। गलती मत करना, भूल मत जाना, ठीक है ना। तो बताइए मुझे कि आंसर क्या होगा इसका कि नेशनल एंथम को, राष्ट्रीय गान को राष्ट्रीय गान को और राष्ट्रीय गीत को, राष्ट्रीय गान को और राष्ट्रीय गीत को, इन दोनों को कौन सी डेट पर ऑफिशियली भारत के संविधान में ऐड किया गया? 24 जनवरी 1950 पे किया गया। 24 जनवरी 1950 पे किया गया। आप लोगों से मेरा क्वेश्चन एक और रहेगा कि भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? भारत में संविधान दिवस या कॉन्स्टिट्यूशन डे हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? आप लोगों से मेरा यह क्वेश्चन है। भारत में संविधान दिवस या भारत में कॉन्स्टिट्यूशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? आप लोगों से मेरा यह क्वेश्चन है। तो फटाफट से आप मुझे आंसर देंगे कि सर ये आंसर होगा, फिर हम जल्दी से आगे बढ़ेंगे, फिर हम जल्दी से फटाफट से आगे बढ़ेंगे। तो बताइए मेरे दोस्त क्या आंसर हैगा, राइट, जल्दी से। वेरी गुड। हम लोग संविधान दिवस मनाते हैं 26 नवंबर को, 26 नवंबर को, करेक्ट। चलिए very good. Which is the second most abundant gas in the earth atmosphere? अगर मैं अर्थ के एटमॉस्फेयर की बात करूं, अगर मैं अर्थ के एटमॉस्फेयर की बात करूं तो सेकंड नंबर पर कौन सी गैस भारत पूरी दुनिया के अंदर, पूरी मतलब अर्थ में पाई जाती है? फर्स्ट नहीं सेकंड, फर्स्ट नहीं सेकंड। हम तीन की बात करेंगे, तीन की, है ना, हम तीन की बात करेंगे, फर्स्ट, सेकंड और एक थर्ड की। फर्स्ट आप बताएंगे, सेकंड आप बताएंगे, आपको थर्ड फिर आप बताएंगे। देखो हम लोग जानते हैं कि फर्स्ट पे है नाइट्रोजन, हम लोग जानते हैं कि फर्स्ट पे है नाइट्रोजन, सेकंड पर है ऑक्सीजन। मेरा क्वेश्चन आपसे मेजरली ये रहेगा कि थर्ड नंबर पे कौन सी है। आप लोगों से मेरा क्वेश्चन मेजरली ये रहेगा कि थर्ड नंबर पर कौन सी गैस सबसे ज्यादा अर्थ में पाई जाती है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है वाला, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। बताइए क्या आंसर होगा कि थर्ड नंबर पर कौन सी गैस पाई जाती है। जल्दी से मुझे आप आंसर देंगे, बताइए। जिसने इसका आंसर गलत दिया आपकी तैयारी बहुत बेकार तरीके से चल रही है। फर्स्ट नाइट्रोजन, सेकंड ऑक्सीजन और थर्ड पर पाई जाएगी एर्गोन, थर्ड पर पाई जाएगी एर्गोन और फोर्थ पर पाई जाती है carbon dioxide, CO2, carbon dioxide, right. ध्यान रखेंगे बात को। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट से पहले थोड़ा सा जरा देख लो इसको एक बार, क्या कहना चाह रहा है कि नंबर वन पर आपकी नाइट्रोजन दिखा रहा है, नंबर सेकंड पर आपकी ये ऑक्सीजन दिखा रहा है, राइट, नंबर थर्ड पर आपकी एर्गोन आएगी और नंबर फोर्थ पर आपकी आएगी CO2, राइट। चलिए अगला question, next.
भारत में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का गठन कब किया गया? भारत में संविधान सभा का गठन, भारत में संविधान सभा का गठन कब किया गया? संविधान सभा में कुछ लोग इलेक्ट करे गए थे और कुछ लोग नॉमिनेट करे गए थे। कुछ लोग इलेक्ट करे गए थे और कुछ लोग नॉमिनेट करे गए थे। इसीलिए संविधान सभा partly elected, partly elected and partly nominated एक ऑर्गेनाइजेशन है। पार्टली इलेक्टेड और पार्टली नॉमिनेटेड एक ऑर्गेनाइजेशन है। पूरी तरीके से इलेक्टेड या पूरी तरीके से ये नॉमिनेटेड नहीं है। 1946 में इसका गठन किया गया under the cabinet mission plan, under the cabinet mission plan 1946, right, ध्यान रखेंगे इस बात को। पहली मीटिंग 9 दिसंबर को हुई 1946 में, पहली मीटिंग। आखिरी मीटिंग 26 नवंबर में हुई 1946 में, इसको भी ध्यान रखेंगे। पहली मीटिंग में अध्यक्ष बनाया गया सच्चिदानंद सिन्हा साहब को, सच्चिदानंद सिन्हा साहब को अध्यक्ष बनाया गया पहला, ठीक है, जो कि एक टेम्परेरी, जो कि एक टेम्परेरी यानी कि एक अस्थाई, एक अस्थाई अध्यक्ष थे, ठीक है। लेकिन केवल दो दिन के बाद ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को परमानेंट और स्थायी अध्यक्ष बनाया गया। फिर यह आगे चलकर भारत के पहले राष्ट्रपति बने, राइट। तो यस, ये सब बातें इंपॉर्टेंट है, देख लो आपके एग्जाम में आएंगी तो सही कराना, और सही कराओ तो साहिल सर को एग्जाम में टिक करते हुए thank you thank you thank you thank you बोलते चले जाना, है ना भैया। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन। मोतीलाल नेहरू चेयरमैन थे और आठ अदर कांग्रेस के मेंबर, इन्होंने भारत के लिए संविधान को ड्राफ्ट किया। अब ये कब हुआ, ये कब हुआ था? मोतीलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू के पिताजी, उन्होंने भारत का संविधान लिख दिया। तो ये सब कैबिनेट मिशन, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ये सब क्यों बनाया गया? आइए इसके पीछे कहानी है। 1927 में एक साइमन कमीशन बनाई गई। साइमन कमीशन का काम था भारत के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाना, भारत के लिए कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान का निर्माण करना, भारत के संविधान का निर्माण करना, ठीक है। 1928 में ये लोग इंडिया पहुंचे, 1928 में ये लोग इंडिया पहुंचे।
जैसे ये लोग इंडिया पहुंचे इनको एक नारे का सामना करना पड़ा कि साइमन गो बैक, कि साइमन गो बैक, साइमन वापस जाओ। काले झंडे दिखाए गए इनको, फुल बेइज्जती, फुल। कि सोचो तुम लोग कहीं पहुंचो बाहर घूमने के लिए और तुम्हें आते ही बोल दे है कि go back, go back to your country, है ना, कितना बुरा लगेगा इंसान को। तो इनको भी लगा होगा बुरा। लेकिन उस समय भारत के एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे जिनका नाम था लिनलिथगो, जिनका नाम था लिनलिथगो। तो लिनलिथगो ने कांग्रेस के लीडर्स को एक कहते हैं ना कि चैलेंज दिया कि एक काम करो, अगर आपको साइमन कमीशन से इतनी ही दिक्कत है तो आपको एक चैलेंज दिया, आप संविधान बनाकर लेके आओ। ठीक है भाई, उन्होंने कहा ठीक है भाई, क्या बात होगी ऐसी। तो उन्होंने बोला कि हम संविधान बनाएंगे और संविधान का नाम रखा गया नेहरू रिपोर्ट। संविधान का नाम रखा गया नेहरू रिपोर्ट, राइट। अब यह बात तो सबको पता थी कि 1928 की नेहरू रिपोर्ट जो बनाई गई है अंग्रेज उसको मना कर देंगे, लेकिन नेहरू रिपोर्ट में उन्होंने एक बात क्लियरली और बोली थी कांग्रेस वालों ने कि अगर तुमने इस रिपोर्ट को नहीं अपनाया तो हम बहुत जल्दी एक बहुत बड़ी मूवमेंट करेंगे। और मूवमेंट करने से पहले एक लाहौर के सेशन में, लाहौर के सेशन में जो उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर का सेशन हुआ, उसमें पूर्ण स्वराज का नारा लगाया गया, उसमें पूर्ण स्वराज का नारा लगाया गया। और फिर 1930 में सोल्ट रो तोड़कर सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट किया गया, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट किया गया। तो correct answer is, correct answer is 1928 is the correct answer. 1928 में एक चीज और बड़ी अच्छी हुई थी, बरदोली सत्याग्रह, जहां पर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने एक बड़ा लीडर का रोल प्ले किया और वहीं पर उनको सरदार की उपाधि मिली। तो सरदार पटेल को सरदार की उपाधि बरदोली की महिलाओं और महात्मा गांधी दोनों के द्वारा दी गई थी, ध्यान रखेंगे इस बात को, राइट। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन। कहते हैं कि अगर हम, जैसे मैं या आप या कोई भी अगर चांद पे चला जाए तो चांद पर ग्रेविटेशन कम है एज कंपेयर टू अर्थ, तो हमारे जो वेट है उसमें डिफरेंस आ जाता है। तो क्वेश्चन बहुत सिंपल ये पूछ रहा है कि डिफरेंस कितना आता है, वन बाय टेंथ का, वन बाय सिक्स का, वन बाय एट्थ का, वन बाय फोर्थ का। इसका आंसर मुझे पता है कि आप लोगों को आता है, and yes the correct answer is B, one by six is the correct answer. Correct answer is B, one by six is the correct answer, right. चलिए नेक्स्ट, जहां पर समय नहीं लगाना वहां पर समय नहीं लगाएंगे। वेरी गुड क्वेश्चन। प्रेसिडेंट के इलेक्शन से इनमें से कौन सा आर्टिकल ताल्लुकात रखता है? प्रेसिडेंट के इलेक्शन से, राष्ट्रपति के चुनाव से इनमें से कौन सा इलेक्शन ताल्लुकात रखता है? अच्छा, अगर आप में से कोई बच्चा सीजीएल लेवल की तैयारी कर रहा है या ग्रेजुएट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो मेरी एक डेली 5 पीएम भी डेली 5 पीएम भी एक यूट्यूब पर क्लास चलती है जहां पर मैं थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चन कराता हूं, आईबी एसीआईओ के लिए, सीजीएल के लिए, आ, या फिर किसी और ग्रेजुएट ग्रेजुएटेड लेवल एग्जाम के लिए। तो अगर आप थोड़े से और डिफिकल्ट लेवल भी क्वेश्चन करना चाहते हो तो आप मेरे साथ डेली 5 पीएम भी जुड़ सकते हो, राइट। आप मेरे साथ डेली 5 पीएम भी जुड़ सकते हो। आर्टिकल 110 मनी बिल के बारे में बात करता है, आर्टिकल 110 मनी बिल के बारे में बात करता है। आर्टिकल 112 बजट के बारे में बात करता है। हाँ, बजट वर्ड संविधान में लिखा नहीं गया तो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में बात करता है। आर्टिकल 74 काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में बात करता है, मंत्रिमंडल के बारे में बात करता है। आर्टिकल 54 बोलता है कि राष्ट्रपति को इलेक्शन के द्वारा, चुनाव के द्वारा चुना जाएगा। तो right answer is, right answer is D, right answer is D. जैसे मैं आपको बताता हूं कि सारे आर्टिकल्स का क्या मतलब है, उस तरीके से आपको भी कम से कम टॉप 50 आर्टिकल्स आप लोगों ने देख लेने, ठीक है। एक काम करना, नेट पे सर्च करना कि टॉप आर्टिकल्स साहिल मदान, आपको मेरी क्लास मिलेगी एक फिफ्टीन मिनट शो के अंदर, या फिफ्टीन मिनट्स शो की प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना, वहां पर इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स मैंने काफी सारे करवाए हैं, तो डेफिनेटली आपके एग्जाम में चीजें आती है तो उसको एक बार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अगला question, the strait connecting Arabian Sea and Bay of Bengal. पहली बात तो है कि सर स्ट्रेट होती क्या है? स्ट्रेट एक स्ट्रेट एक पानी की बॉडी है, एक वाटर बॉडी है, जो या तो दो बड़े दो बड़ी वाटर बॉडी को आपस में मिलाती है, यानी कि एक तरफ अरब सागर, यानी कि एक तरफ अरब सागर और एक तरफ बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी। यहां पर ये इन दोनों को मिला रही है। अगर हम ध्यान से देखें तो यहां पर ये इंडिया और श्रीलंका को, यहां पर ये इंडिया और श्रीलंका को डिवाइड भी कर रही है। तो स्ट्रेट के दो काम है, या तो वो दो बड़ी वाटर बॉडीज को मिलाएगी या फिर वो दो बड़ी लैंड एरियाज को डिवाइड करेगी। तो correct answer is Palk Strait is the correct answer. Correct answer is Palk Strait is the correct answer, right. तो बिना मैप के अगर ज्योग्राफी का क्वेश्चन कर लिया तो टीचर ने आपको बनाया फुद्दू, तो आपको फुद्दू बनाता नहीं हूं मैं, इसीलिए मैप आपको दिखाऊंगा रियल। ये श्रीलंका आपको दिख रहा है यहां पर, ठीक है, ये आपका श्रीलंका दिख रहा है, यहां पर आपका ये राम सेतु, यहां पर आपका ये राम सेतु, यहीं पर कहीं बीच में ना एक डिवाइड है, यहीं पर कहीं बीच में एक डिवाइड है जिससे इसे बोलते हैं पाक स्ट्रेट, और इस पाक स्ट्रेट से बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी, और ये आपका जो है अरेबियन सी, इन दोनों का मिलन होता है, मिलन। और यहीं पर आपकी ये जो है ये गल्फ ऑफ मन्नार है, यहीं पर आपकी जो ये गल्फ ऑफ मन्नार है, राइट। ध्यान रखेंगे बात को, ठीक है भैया। चलिए नेक्स्ट, अगला ग्रेट बैरियर रीफ, जहां पर दुनिया की सबसे बड़ी कोरल रीफ पाई जाती हैं, जहां पर दुनिया की सबसे बड़े एरिया में कोरल रीफ पाई जाती हैं। तो आपने मेरे को बताना है कि भाइयों कोरल रीफ्स, कोरल रीफ यानी कि ग्रेट बैरियर रीफ कहां पाई जाती है। तो right answer is Australia is the correct answer, right answer is Australia is the correct answer, right. Next, अब ऑस्ट्रेलिया का जो ये है भैया, देखो ये कोरल रीफ ऐसी होती है, रंग बिरंगी सुंदर सुंदर। मेघालय का पठार, मेघालय का पठार इन चारों में से, मेघालय का पठार इन चारों में से किसका हिस्सा है? मेघालय का पठार इन चारों में से किसका हिस्सा है? ऐसे मानो कि आपका ये साउथ इंडिया है, ये आपका साउथ इंडिया है, यहां कहीं आपका मेघालय है, यहां पर कहीं आपका मेघालय है, राइट। तो ऐसा कहा जाता है कि ये जो पेनिनसुलर ब्लॉक है, ये जो डेक्कन प्लेटू है, ये मेघालय इसी का पार्ट है, ये मेघालय इसी का part. Right answer is peninsular block is the correct answer, peninsular block option number B is correct. ध्यान रखेंगे बात को, ठीक है। चलिए, the place of origin of an earthquake, earthquake जहां से निकलता है उस एरिया को, उस पॉइंट को क्या बोलते हैं? जैसे मानो कि ये एक हमारी धरती है जहां पर ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, ठीक है, जहां पर ये लोगों के छोटे छोटे घर बने हुए हैं, जहां पर आपको ये पेड़ देखने को मिलते हैं, राइट, यहां पर आपको ये पहाड़ देखने को मिलते हैं ऐसे, ठीक है। ओए होए, क्या ड्राइंग मास्टर बन चुका हूं ना, एकदम मजा ही आ जाएगा लाइफ में, है कि नहीं? ड्राइंग बच्चों को सिखानी स्टार्ट करूं एक बच्चा पास नहीं होगा, क्या बोलते हो? बच्चों को ड्राइंग सिखानी स्टार्ट करूं एक बच्चा पास नहीं होगा, है कि नहीं? <laughs> तो मानो कि इस पॉइंट पर अगर अर्थक्वेक आया, मानो कि अगर इस पॉइंट पे अर्थक्वेक स्टार्ट हुआ, तो इस पॉइंट को बोलेंगे फोकस, इस पॉइंट को बोलेंगे फोकस, और फोकस को ही हाइपोसेंटर भी कहा जाता है, और फोकस को ही हाइपोसेंटर भी कहा जाता है। अब फोकस के ऊपर जो पॉइंट है, यहां पर जो सरफेस पर है, सरफेस पर इस पॉइंट को बोला जाएगा एपिसेंटर, इस पॉइंट को बोला जाएगा एपिसेंटर। तो सरफेस पर पॉइंट एपिसेंटर, सरफेस के अंदर पॉइंट हाइपोसेंटर या फोकस। तो correct answer is, correct answer is focus is the correct answer, correct answer is focus is the correct answer, right. चलिए, थोड़ी सी आपको मैं और बढ़िया चित्रकारी क्या करूंगा, ये तो बना बनाया देखो कि जहां पर अर्थक्वेक स्टार्ट हुआ, जहां पर आपको ब्लास्ट की तरह दिख रहा है, वो पॉइंट फोकस और अर्थक्वेक कहलाएगा, वो पॉइंट फोकस और अर्थक्वेक कहलाएगा। और धरती पर यानी कि सरफेस पर जहां पर ये पॉइंट हम लोगों के द्वारा पहली बार फील किया जाएगा, ये वाला पॉइंट कहलाएगा एपिसेंटर, ये वाला पॉइंट कहलाएगा एपिसेंटर, राइट। ध्यान रखेंगे बात को मेरी। धरती के नीचे फोकस या हाइपोसेंटर, धरती के सरफेस पर एपिसेंटर। सीस्मोग्राफ के द्वारा, सीस्मोग्राफ के द्वारा इन वेव्स को कलेक्ट किया जाता है, एनालाइज किया जाता है। अगला क्वेश्चन, अरावली हिल्स और विंध्या हिल्स, इन दोनों के बीच में कौन सा पठार पाया जाता है? देखो, अगर ये भारत का साउथ इंडिया है, यहां पर आपकी अरावली हिल्स है, यहां पर आपकी अरावली हिल्स है, अरावलीज, ठीक है, यहां पर आपकी विंध्यास, यहां पर आपकी सतपुरास, यहां पर आपकी नर्मदा और यहां पर आपकी तापी, ठीक है, यहां पर आपके वेस्टर्न घाट्स, यहां पर आपके ईस्टर्न घाट्स, यहां पर आपके वेस्टर्न घाट्स, यहां पर आपके ईस्टर्न घाट्स, यहां पर कहीं आपका छोटा नागपुर, यहां पर कहीं आपका छोटा नागपुर, राइट। तो भैया देखो, छोटा नागपुर तो आंसर हो नहीं सकता, गलत हो गया, राइट। इसके नीचे यहां पर जो ये एरिया है, ये है डेक्कन प्लेटू, ये है डेक्कन प्लेटू, तो डेक्कन प्लेटू तो आंसर हो नहीं सकता, और डेक्कन प्लेटू को ही पेनिनसुलर प्लेटू कहते हैं, तो ये भी आंसर हो नहीं सकता। Right answer is Malwa plateau, right answer is option number A, Malwa plateau is the correct answer, Malwa plateau is the correct answer, right. चलिए, थोड़ा सा मेरी चित्रकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वेरी गुड, बड़ी मुश्किल से बनाई जाती है, है ना। <laughs> कोई बात नहीं, आ, हम थोड़ा हम थोड़ा जरा ये देख लेंगे एक बार, जरा जूम किया जाए। ओए होए, जूम हो जा काके, की गल होगी, जूम नहीं होगा, नाराज होकर बैठा है, होगा होगा, हो गया हो गया। देखो भाई, ये अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहां कहीं मुझे ये अरावलीज देखने को मिलेंगे, ठीक है, यहां कहीं मुझे विंध्या की रेंज देखने को मिलेगी, यहां कहीं मुझे सतपुरा की रेंज देखने को मिलेगी, करेक्ट, सही बोल रहा हूं ना? तो ये जो यहां पर ये वाला पॉइंट है, ये वाला एरिया, ये जो बना है, ये ये है आपका मालवा का प्लेटू, ये है आपका मालवा का प्लेटू, राइट।
मालवा के प्लेटो के ऊपर बुंदेलखंड प्लेटो, बुंदेलखंड के थोड़ा सा बिल्कुल नीचे और मालवा के इस तरफ बघेलखंड प्लेटो, बघेलखंड। तो अगर मैं बात करूं यहां पर मालवा, यहां बुंदेलखंड, यहां बघेलखंड, तीनों आपस में जुड़े हुए हैं। यहां पर अरावली, विंध्यास, सतपुरा, उसके नीचे डेक्कन प्लेटू, राइट, उसके नीचे डेक्कन प्लेटू, ठीक है। इसके बाद यहां पर आपका ये छोटा नागपुर और इसके बिल्कुल सामने यहां पर ये वाला आपका शिलोंग प्लेटू, जिसको हम मेघालय प्लेटू भी कहते हैं। और ये मेघालय प्लेटू इस पेनिनसुलर प्लेटू का ही एक हिस्सा है। ये मेघालय प्लेटू पेनिनसुलर प्लेटू का ही एक हिस्सा है, समझे। ये वाला आपका पॉइंट हुआ, ये वाला आपका पॉइंट हुआ। तो इसी के साथ साथ I am sure कि आपको समझ में आया होगा कि आपको मैं क्या समझाना चाह रहा था। तो भाई आज का लेक्चर हमारा यहीं पर खत्म होता है। अभी आपकी Bihar SSC की जो फॉर्म भरने की डेट है, अभी फॉर्म भरने की डेट बाकी है। अगर आप केवल Bihar SSC की तैयारी कर रहे हो तो तक्षशिला बैच में आज ही जाके एनरोलमेंट कर लीजिए। आपने कोड लगाना है वाई सात सौ चौबीस, ठीक है। अगर केवल Bihar SSC की तैयारी कर रहे हो तो तक्षशिला बैच में ज्वाइन करना है। लेकिन अगर आपको पता है कि SSC का कैलेंडर आ चुका है and I am hundred percent sure कि जो बच्चा Bihar SSC की तैयारी करेगा, ठीक है, वो CGL, CHSL, MTS, railway, GD, Delhi police, इन सब की तैयारी करेगा। बच्चा पूछ रहा है sir SI SI SI, मुझे नहीं फोन आया अभी कि एग्जैक्ट वैकेंसी कब आने वाली है, मुझे नहीं फोन आया अभी, ठीक है। आएगा phone, I will let you know, I promise, ठीक है। अगर आप केवल Bihar SSC की तैयारी कर रहे हैं तो तक्षशिला बैच, अगर मल्टीपल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो SSC का महापैक, ठीक है। यहां पर आपको जीएस में पढ़ाऊंगा प्रॉपर, बिल्कुल बढ़िया तरीके से पढ़ाते हैं थ्योरी के साथ, ठीक है। एक बार जरा देख लेंगे ये दोनों चीजें मिलती कहां से, ठीक है। आप हमारी एप्लीकेशन से या हमारी वेबसाइट, आप दोनों जगह से एनरोलमेंट कर सकते हैं। आप अड्डा की वेबसाइट पर जाएंगे। मैं हमेशा बोलता हूं कि वेबसाइट आपके लिए बनाई गई है, आपकी वेबसाइट है, ठीक है। आपने ऑल कोर्सेज पर क्लिक करना है, SSC पे क्लिक करना है। यहां पर आपको BSSC inter level दिख जाएगा। आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको तक्षशिला बैच दिख जाएगा। तक्षशिला बैच एक लौता ऐसा बैच है Bihar SSC के लिए जिसमें आपको लाइव क्लासेस, टेस्ट सीरीज, और ये नहीं कि 10-15 टेस्ट सीरीज, 310 टेस्ट सीरीज मिल रही हैं। यहां पर आपको फुल लेंथ टेस्ट और आपके जो जैसे सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है, सेक्शनल टेस्ट, वो भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। सात ई बुक्स मिलेंगी और ई बुक्स के साथ साथ आपके घर में तीन बुक्स की हार्ड कॉपी भी आएगी। तीन बुक्स कौन कौन सी होंगी? एक आपकी ये वाली बुक होगी जीएस वाली, एक आपकी बुक होगी मैथमेटिक्स वाली, एक आपकी बुक होगी आपकी रीजनिंग वाली। ये तीन बुक्स आपके घर पे आएंगी हार्ड कॉपी, साथ आपको ई बुक मिलेंगी। यानी कि Bihar SSC का एग्जाम जो फरवरी के मिड में, फरवरी के बीच में, फरवरी के बीच में होने की उम्मीद है, अभी आपके पास समय है तो इस बैच में एनरोलमेंट कीजिए और अपने एग्जाम को पास करने का सपना पूरा कीजिए। आप बाय नाउ पर क्लिक करेंगे, यहां पर आप कोड लगाएंगे वाई सात सौ चौबीस।
आप कोड लगाएंगे वाई सात सौ चौबीस, अप्लाई करेंगे। अप्लाई करते ही ये जो आपका एक फीस है जो आपको काफी बड़ी दिख रही थी एक समय, ये फीस बहुत कम हो जाएगी आपकी। ये फीस इसलिए कम करी जाती है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे इस कोर्स को फायदा उठा सकें और ज्यादा से ज्यादा बच्चे इस कोर्स में पढ़ाई करके बच्चे अपना सपना पूरा करें, एग्जाम पास करें। कोड लगाएंगे वाई सात सौ चौबीस, तभी आपका जो ये प्राइस छह हजार सात सौ निन्यानवे का था, इसकी फीस कम होके केवल पंद्रह सौ साठ रुपए रह जाएगी। इस फीस में ये सारे फीचर्स मिलना इज क्वाइट इम्पॉसिबल। तो अभी जाकर तक्षशिला बैच में एनरोलमेंट कीजिए और अपने सपने को पूरा करने का पहला स्टेप उठाइए। अगर आप SSC का महापैक लेंगे तो आपके सारे एग्जाम्स की तैयारी हो जाएगी। आपने कोड, डिस्काउंट कोड आपने दोनों जगह यही लगाना है, डिस्काउंट कोड आपने दोनों जगह यही लगाना है, राइट। तो इसी के साथ साथ अगर हम और आगे बढ़ें तो आप लोगों के लिए एक छोटी सी अनाउंसमेंट है। मेरे प्यारे बच्चे आप हो ही तो एक बार जरा सुन लीजिएगा। अभिनंदन सर का जन्मदिन आने वाला है और अपने बर्थडे पर आपके लिए वो कुछ लेकर आ रहे हैं। तो आपके सामने है कि हैप्पी बर्थडे अभिनंदन सर 8.0 एक बड़े उपहार के साथ आप लोगों के साथ मिलेंगे 4 दिसंबर सुबह 9 बजे। So this is my request to everybody. ये सर आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है, तो एक बार सर के साथ जरूर मिलिए, जाइए। 4 दिसंबर को सुबह 9 बजे सर आपका इंतजार करेंगे। तो आप लोगों से मुझे प्रॉमिस चाहिए कि आप लोग सारे बच्चे यहां पहुंचेंगे और सर का मोटिवेशन और इंक्रीज करेंगे, राइट। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। All the very best to all of you. जय हिंद। 5 बजे भी लाइव क्लास है, आप वहां पर भी जुड़ सकते हैं। चलिए बाय बाय।